Hi everyone, good morning, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे। तो बुधवार का दिन है और सुबह के छः बज रहे हैं इस टाइम। तो यहाँ ऊपर मैं पूजा करने आ गई हूँ, सूर्यदेव को जल देने और तुलसी माँ को जल दूँगी। तो नीचे की पूजा मैंने कर ली है। आज ना रोज़ से थोड़ी सी और जल्दी मैं उठ गई थी, जबकि आज ना थोड़ी सी तबीयत मेरी भारी लग रही थी, वही कुछ जुकाम का असर लग रहा है। घर में सभी को हो गया है, मतलब तन्मय को तो बहुत ज़बरदस्त, तन्मय के पापा को भी हो गया था तो उनका ठीक हो गया है। तन्मय भी अब जो है ठीक है, लेकिन अब लग रहा है ना कि मुझे हो जाएगा। अभी हुआ तो नहीं है, लेकिन भारीपन जैसे लग रहा है। तो बिल्कुल उठने का मूड नहीं था, मतलब कल शाम को ही मैंने सोच रखा था कि आज जो है थोड़ा सा लेट ही उठूँगी और लेट ही काम स्टार्ट करूँगी। मेन जो है खाना वगैरह बना लूँगी, बाकी और काम धीरे धीरे करूँगी। लेकिन जो है फिर शाम को अचानक से फ़ोन आया कि आज गेस्ट मतलब आज आने वाले हैं लोग, तो बस तुरंत जो है अपनी तबीयत भूल के फिर मैंने जो है सुबह थोड़ा सा मैं जल्दी ही उठ गई और नहाना धोना पूजा मैंने ख़त्म कर लिया कि ये सब काम हुए रहेंगे ना तो आगे का काम मैं आराम से करती रहूँगी। तो बस पूजा करने के बाद ना मैं आई किचन में, तो चाय रखा और एक तरफ ये दाल रखी दिया है और यहाँ पे मैं सब्ज़ी बना रही हूँ मिक्स वेज। तो सब्ज़ी मैंने रात को ही कट करके रख दी थी, रात को भी लेट काफ़ी हो गया था सोने में, मुझे ग्यारह बज गया, लेकिन सब्ज़ी वगैरह कट करके ये सारे काम मैं निपटा के ही सोई थी कि सुबह उठ के बस बनाना रहेगा। तो जो मेरा डेली का रूटीन होता है कि टाइम से इनको पहले खाना देना ही होता है, कितने भी काम हो या कुछ भी हो, कहीं जाना हो, जो भी हो, लेकिन इनके लिए समय से, अगर तन्मय का स्कूल है तो तन्मय को भी समय से चाहिए और इनका ऑफिस है तो इनको भी मतलब टाइम से वही आठ से सवा आठ हो जाएगा, साढ़े आठ हो जाएगा। तो वही जिस जिस दिन जो है तन्मय का रहता है, आज तन्मय का एग्ज़ाम था तो आज भी ये साढ़े आठ बजे दोनों लोग निकले हैं। तो सब्जी दाल मैंने मिक्स वेज की सब्जी और ये दाल चावल रोटी भी अभी बनाना बाकी है, मतलब दाल चावल सब्जी ये बना रखा था और ये लोग निकल गए हैं। और अभी यहाँ पे ना ये कढ़ाई पनीर बना रही हूँ। तो मसाले मैंने जो टमाटर प्याज ये सब होते हैं इनको डाल लिया, भून लिया और इधर कढ़ाई में तेल डाल के पनीर भून लिया है। और अभी यहाँ पे ये शिमला मिर्च और प्याज, शिमला मिर्च थोड़ा सा कम ही था तो मतलब सिंपल सी पनीर की सब्ज़ी ही बनाने वाली थी, लेकिन कढ़ाई पनीर मैंने पिछली बार बनाया था ना तो उसके मसाले जो है बचे हुए हैं, तो मैंने सोचा ना कि उसका इस्तेमाल भी हो जाएगा और टेस्टी भी लगता है वो सब्ज़ी ना। ये कढ़ाई पनीर वाला जो मसाला अलग से बनता है ये इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है, बाकी मतलब सबका अलग अलग पसंद होता है, मुझे अच्छा लगता है। तो मैंने सोचा ज़्यादा दिन रखने से वो मसाले ना थोड़ी सी मतलब वो हो जाती है, जैसे उनका स्मेल वगैरह निकल जाता है, वो टेस्ट नहीं रह पाता है। तो मैंने सोचा आज बना ही रही हूँ तो उसी को इस्तेमाल कर देती हूँ। तो बस वही प्याज और शिमला मिर्च भी भून के निकाल लिया है और अभी उसी तेल में तेज़पत्ता, हींग, जीरा और ये हल्दी पाउडर और कश्मीरी लाल मिर्च ये डाल दे रही हूँ और उसके बाद ये मसाले जो मैंने तैयार किए हैं इसको डाल दे रही हूँ। तो सारा काम जल्दी जल्दी ही हो रहा है। बीच में मैंने मतलब खाना बनाते बनाते भी घर के और सारे काम जो है बीच में मैं निपटाती रही। मतलब खाना इधर बन रहा था और जो भी पाँच मिनट दस मिनट का टाइम लग रहा था ना, तो बीच में और सारे काम मैं कर रही थी। बेड वगैरह सब कुछ जो है इन लोगों के जाने के बाद सब कुछ मैंने समेट दिया है। और अभी यहाँ पे आटा पीस के आया हुआ था कल शाम का ही, तो इसको भी सोचा ना कि झाड़ू लगाने से पहले इसको भी भर देती हूँ, क्योंकि ये काम ना बहुत जैसे ऐसा है ना कि इसको हम दिन में और टाइम नहीं कर सकते हैं, सफाई करने से पहले ही इसको करना होता है, बहुत ज़्यादा उड़ता है। और अभी ना आटा थोड़ा सा ज़्यादा ही आता है पीस के, क्योंकि बहुत दूर मंजू आंटी ले जाती हैं। पहले जहाँ आटा पिसवाया जाता था ना, तो वहाँ पे बहुत मोटा जो है पीस के देता है, तो उसकी रोटी अच्छी नहीं बन रही थी। तो अभी मंजू आंटी ले जाती हैं थोड़ी सी दूरी पे कहीं, तो थोड़ा सा ज़्यादा ही ले जाती हैं कि जल्दी जल्दी ना ले जाना पड़े। तो उसको मैंने डाल के अभी पूरे घर में झाड़ू लगाने के साथ ही मतलब घर में से झाड़ू निकालते हुए यहाँ पे भी आ गई हूँ। और सब्ज़ी मैंने एक तरफ मतलब ना बीच बीच में जाके चला भी रही हूँ, मसाले ही भुनने हैं वही, तो बीच बीच में जाके चला भी रही थी। और इधर का झाड़ू वगैरह सब लगा दिया है। तो देखिए अभी सब्ज़ी हो गई है, बस लास्ट में अब यहाँ पे ये धनिया पत्ती डाल दूँगी और इसको बंद कर दूँगी। बाकी का पूरा खाना बन चुका है। अब बस इसके बाद जो है रोटियाँ ही बनानी है। तो रोटी का बहुत ज़्यादा ये नहीं था, पापा भी थोड़ा सा अभी आज लेट ही कर रहे हैं। वैसे उनके लिए मैंने तैयारी कर रखी थी, चौका बेलन सब लगा दिया था यहाँ पे कि बस उनको खाना रहेगा तुरंत रोटी बना के दूँगी। पनीर की सब्ज़ी वो नहीं खाते हैं तो इसी वजह से मैंने थोड़ा सा लेट बनाया कि आराम से बनाऊँगी, आ, उनको तो खाना है नहीं। तो बस सब्ज़ी बनाया, उसके बाद अभी मैं मतलब रोटी बनाने जा ही रही थी कि अब रोटी बना के रख देती हूँ। तब से पापा भी नहाने चले गए तो उनको खाना दिया और अभी यहाँ पे सारी रोटियाँ मैंने बना दी हैं। तो थोड़ा सा ना जब किसी को आना जाना रहता है, जैसे घर में कोई आ रहा है, तो थोड़ा सा काम को इधर उधर मैनेज करना होता है। तो रोटी बनाने के बाद रोटी बना के रख दिया ना, तो थोड़ा सा ये हुआ कि चलो किचन में खड़े होके जो काम मतलब लगातार करना है वो काम ख़त्म हो गया।
तो उसके बाद सब कुछ मैंने ऐसे ही छोड़ा हुआ है, अभी यहाँ पे पोछा लगा ले रही हूँ। तो कोई आने वाला रहता है घर में ना तो झाड़ू और पोछा ये सब काम हुआ रहता है ना तो सही रहता है। बाकी के काम हम जो है करते रहते हैं, बाकी घर जो है थोड़ा सा साफ़ सुथरा रहता है ना तो देखने में अच्छा लगता है। बाकी किचन का काम तो उसी में चलता रहेगा। वैसे खाना मैंने बना ही दिया है उन लोगों के लिए भी, मतलब था कि सुबह ही आ जाएंगे, तो अभी तक ये था कि बस अब चाहे जब आ जाएंगे तो मैं थोड़ा सा जल्दी जल्दी काम जो है कर रही थी। तो झाड़ू पोछा लगा लिया था, डस्टिंग मेरा बाकी था कि पहले झाड़ू और पोछा ये दोनों हो जाएगा ना तो डस्टिंग मतलब बीच बीच में मैं करती रहूँगी। वही किचन का काम या कुछ मतलब ये सब डस्टिंग का काम ऐसा है ना कि थोड़ा सा इधर भी कर लिया, थोड़ा सा किचन भी देख लिया, ये सब हो जाता है। तो यहाँ पे बेसिन मैंने सुबह ही नहाते टाइम ही साफ़ कर दिया था, इसके पास मिरर जो है ये सब कॉलिन से साफ़ कर दिया, टेबल वगैरह पोंछ दिया। तो कुछ चीज़ें हैं ना जिनको मतलब साफ़ सुथरा रखना बहुत ज़रूरी हो जाता है और घर में अगर कोई आए ना तो थोड़ा सा ये चीज़ें साफ़ रहती हैं ना तो देखने में अच्छा लगता है। जिस पे जो है ज़्यादा नज़र पड़ती है। और बेसिन वगैरह ये सब तो वैसे भी हम डेली ही साफ़ करते हैं, बाकी घर में कोई आने वाला हो तो इन चीज़ों को साफ़ रखना ही चाहिए। तो बस यहाँ पे पूरी सफाई मेरी घर की ख़त्म हो गई है, मतलब कर ली है मैंने। यहाँ पे इस रूम को भी देखिए सही कर लिया है, इधर ये वाला रूम भी समेट दिया है। तो समेटने का काम मेरा वही सुबह खाना बन रहा था, बीच बीच में ये काम चल रहा था। तन्मय के जाने के बाद तुरंत मैंने इस रूम में भी सब कुछ समेट दिया और इधर ये सब कुछ साफ़ हो चुका है। किचन बिल्कुल वैसे ही <laughs> छूटा हुआ है, चलिए अभी दिखाती हूँ। मतलब किचन की हालत बहुत ख़राब है, तो अब जो है किचन में लगूँगी। पहले चाय पीऊँगी क्योंकि सुबह से मैंने ना चाय जो है बैठ के एकदम मतलब चाय के बिना एकदम वो हो रहा था। तो बस मैं चाय पीने बैठी ही थी ना, तब तक जो है दीदी लोग आ गई। तो ये मेरी जो है ननद हैं दोनों, तो यही लोग आने वाली थी। कल ही जो है शाम को फ़ोन आ गया था इन लोग का कि हम लोग सुबह आएंगे। तो ये जो इधर रेड वाली साड़ी पहन के दीदी बैठी हैं ना, तो इनके लड़के की जॉब लगी है, गवर्नमेंटेड जॉब लगा है और बहुत अच्छे पोस्ट पे जो है ज्वाइनिंग हुई है उनकी। तो बस उसी के लिए आई हैं जो है, और उनकी शादी भी मतलब फ़िक्स हो गई है। तो होता है आजकल क्या हो रहा है ना कि जहाँ लड़कों की अच्छी जॉब वगैरह लग जा रही है ना, तो शादी के लिए भी लोग बहुत ज़्यादा प्रेशर डाल रहे हैं। तो शादी वैसे इनको करनी नहीं थी अभी, लेकिन इतना ज़्यादा प्रेशर होने लगा ना कि फिर ये लोग तैयार हो गए। तो उसी के लिए आई थी बोलने कि मतलब शादी में तैयारी किए रहना जो है और आना है।
तो उसी के लिए बस मतलब आई थी लोग। तो वही इन लोग को पानी दिया, चाय वगैरह, और मैं बैठी रही करीब आधे एक घंटा बैठ के हम लोगों ने बातचीत ऐसे किया। जो है किचन का काम मेरा वैसे ही पड़ा रहा, तो बस था कि चलो खाना बन गया है तो बाकी काम जो है होते रहेगा। तो चाय पीते पीते वही हंसी मजाक चल रहा था और काफ़ी टाइम तक जो है वो लोग मंदिर है हम लोग के गांव में ना, जहाँ पे मैं मुंडन में गई थी, वो मंदिर पे दर्शन करते हुए आई थी लोग, तो काफ़ी थक भी गई थी। तो वही खाना के लिए ना बोला उन्होंने कि नहीं थोड़ा सा रुक ही जाओ, थोड़ा सा बैठ लो, बातचीत कर लेते हैं, तो उसके बाद ही फिर खाना खाएंगे। तो आ गई हूँ मैं यहाँ पे किचन में और इन लोग के लिए खाना निकाल रही हूँ। पापड़ मैंने तला उसके बाद, और सब तो बना ही दिया था, बस पापड़ जो है कढ़ाई रखी और तेल डाला और पापड़ तल लिया है। और अभी यहाँ पे खाना मतलब दाल वगैरह सब ठंडे हो गए थे तो थोड़ा सा गर्म किया है, रोटियाँ गर्म की हैं और उनमें घी लगा के बस खाना निकाल दिया है। तो यहाँ पे दाल चावल, मिक्स वेज की सब्जी और ये पनीर की सब्जी है, रोटी और इधर ये पापड़ है। तो दीदी लोग को खाना दिया और साथ में पीछे से मैं भी बैठ गई उन लोगों के देने के बाद। और पूरे दिन फिर वही बातचीत हंसी मजाक ऐसे ही चलता रहा। फिर शाम को मैंने मतलब तीन बजे वही पापा के लिए फिर से नाश्ता बनाया, तो चाय बनाई सबके लिए और पापा के लिए घुघरी बनाई थी। और वो लोग ना पाँच बजे फिर शाम को निकली हैं। तो जब तक थी वो लोग तब तक मैं साथ में ही थी, कोई काम मैंने नहीं किया। उन लोगों के जाने के बाद फिर किचन वगैरह सब कुछ क्लीन किया। और अभी ये के करीब सात बज रहे हैं तो दिया बत्ती की और अभी यहाँ पे रात का खाना बना रही हूँ। तो सब्जी बची है, लेकिन पापा जो है ना नहीं खाते हैं सब्जी वगैरह, बचा हुआ मतलब सुबह का या रात का कुछ भी नहीं खाते हैं, तो उनके लिए सिर्फ जो है यहाँ पे तोरी की सब्जी बना रही हूँ। थकान तो बहुत हो गई है पूरे दिन, जैसे ऐसे तो डेली रहता है, अकेले रहती हूँ, बहुत ज़्यादा बोलना हंसना उतना नहीं होता है, लेकिन आज दीदी लोग थी ना तो पूरे दिन जो है बातचीत हंसी मजाक खूब हुई है जो है, तो इस वजह से ना सर में भी खूब दर्द हो रहा है। लेकिन कोई नहीं, अच्छा लगता है एक आध दिन सब लोग आ जाते हैं ना, तो उस दिन पूरा दिन कैसे बीत जाता है पता भी नहीं चलता और अच्छा भी लगता है। तो यहाँ पे सब्जी मैंने डाल दी है। और एक कमेंट देखिए आया था कि इस मसाले स्टैंड को लेके कि कैसा है, तो काफ़ी अच्छा है, मुझे तो बहुत अच्छा लगा ये। और इसकी क्वालिटी भी अच्छी है और इसमें मसाले मतलब अच्छे क्वांटिटी में भी अच्छे आ जाते हैं। ढाई सौ ग्राम का है ये, तो अगर आप लेना चाहें तो ले सकते हैं, मतलब प्राइस भी बहुत ज़्यादा नहीं है।
अभी तो याद नहीं है, लेकिन बहुत ज़्यादा प्राइस इसका नहीं है। तो सब्ज़ी इधर हो रही है, इधर आटा भी लगा ले रही हूँ। इसके बाद रोटियाँ बनाऊँगी और खाना पीना होने के बाद किचन क्लीनिंग होगी। बाकी और कोई काम करने की हिम्मत अब नहीं है, थकान बहुत ज़्यादा हो गई है। तो बस वीडियो का एंड भी यहीं पे कर रही हूँ। आज का ब्लॉग अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मिलूँगी नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, thanks for watching.